हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math magic Patna में। तो आज मैं आप लोगों के बीच आरआरबी ग्रुप डी से रिलेटेड एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी लाया हूँ। जैसा कि आरआरबी अपने साइट्स पे शो करा रही है, उस, उसकी माने तो कल तक आप लोग का रिजल्ट आ जाएगा। देखिए, मैं अभी आरआरबी भोपाल का साइट ओपन कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए link for viewing of question paper जो कि आपके ग्रुप डी से रिलेटेड है। ये ये लिंक ओपन करने के बाद आपको पहले लॉगिन का ऑप्शन आता था, जो कि अब देखिए क्या लिख रहा है। Dear user, due to urgent scheduled maintenance activity application will be unavailable from 8:30 P M I S T on fourth December to four A M I S T on fifth December. We we regret the inconvenience caused. देखिए, ये जो आरआरबी अपने साइट पे आज रात साढ़े आठ बजे से कल सुबह चार बजे तक साइट बंद कर दी है। इससे पहले एनटीपीसी का जब रिजल्ट आना था, उससे एक दिन पहले भी आरआरबी ने अपने साइट पे कुछ ऐसा ही नोटिफिकेशन डाला हुआ था। उसके अगले दिन ही एनटीपीसी का रिजल्ट आ गया था। तो जैसा कि देखने से लग रहा है कि कल सुबह से दोपहर के बीच तक आप लोग का रिजल्ट आपके बीच होगा। ऐसा सिर्फ एक ही नहीं कि मैं आरआरबी भोपाल का ही दिखा रहा हूँ, आप कोई भी साइट का चेक कर सकते हैं। जैसे मैं अभी आपके बीच आरआरबी पटना का आरआरबी पटना का साइट ओपन करके दिखाता हूँ, उसमें भी सेम चीज़ लिख रहा है। देखिए, आपके बीच आरआरबी पटना का साइट मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पे देखिए जो न्यू अपडेट आ रखा है आरआरबी RRC Group D के एग्ज़ाम से रिलेटेड, इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ भी सेम चीज़ लिखे हुए है, डियर यूज़र, जो जो मैंने आपको आरआरबी भोपाल के साइट पे दिखाया था वही चीज़ यहाँ पे भी लिखे हुए है। तो जिन लोगों ने भी RRB Group D का एग्ज़ाम दिया है वो लोग वो लोग तैयार रहें, कल आपका रिज़ल्ट आने वाला है। और जिनका भी 50 से प्लस नंबर है वो लोग तो कंफर्म हो जाएं कि उनका रिज़ल्ट कंफर्म होने वाला है, क्योंकि इस बार जिनका भी 50 से प्लस मार्क्स हैं उनका रिज़ल्ट होने का ज़्यादा संभावना है।
और जैसा कि आप लोग को पता ही है कि इस बार जो है परसेंटाइल बेस्ड नॉर्मलाइजेशन नहीं हो, नॉर्मलाइजेशन नहीं होने वाला है, परसेंटाइल बेस्ड रिजल्ट दिया जाएगा। तो इस बार ज़्यादा चांसेस हैं आप लोग के कि रिजल्ट हो जाए। और आरआरबी कोलकाता ने तो नोटिस भी डाल रखा है कि वो तीन जनवरी से उनका रनिंग लेना है, तो ज़्यादातर संभावना है कि कल आपका रिजल्ट आ जाए। तो इसी के साथ मैं आप लोगों के बीच विराम लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत।